हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Yes Bank और Indian Oil कॉरपोरेशन के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है नाथ बायोजेंस लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.4% के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 238 रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो नाथ बायो ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें फेयर देखने को मिलता है और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है नाइन्थ ऑफ अगस्त यानी कि 9 अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है J F L life sciences limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पाँच परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक था और सिक्सटी वन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो J F L life sciences ने जो है यहाँ पे डिविडेंड के लिए बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सेकेंड ऑफ अगस्त को। एंड यहाँ पे अब देखेंगे तो जो सेकेंड ऑफ अगस्त को मीटिंग रखी है इसके अंदर जो डिविडेंड अनाउंस होता है, अगर तो वो कंपनी की डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके अकॉर्डिंगली ज़्यादा अच्छा आता है, तभी आपको इस कंपनी के शेयर में फर्दर अच्छे मोमेंटम देखने को मिलेंगे, वरना एक कंपनी का शेयर आपको करेक्शन या फिर back to back lower circuits लगाता देखने को मिल सकता है। इस चीज का जरूर से ध्यान रखिएगा। J F L life sciences के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर दूसरी अगस्त के दिन इस कंपनी के शेयर को आपकी नजरों के अंदर में बना के रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है नुवामा वेल्थ मैनेजमेंट लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पाँच परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो नुवामा वेल्थ मैनेजमेंट ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है eighty one point five zero rupees का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे एटी वन रुपीस फिफ्टी पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ अगस्त यानी कि सात अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है V S T industries limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें एक से डेढ़ परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और four thousand three hundred and ninety three rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो वी एस टी इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है टेन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दस शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे और आपका जो एक शेयर है वो ग्यारह शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा।
अब आपके पास में बेशक वीएसटी इंडस्ट्रीज के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 10-10 शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। डेफिनेटली Bonus रेशियो काफी ज्यादा अच्छा है, बट इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा, आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.6% के एक माइनर करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 6,798 रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपका हर एक शेयर यहाँ पे 5-5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। अगेन जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा, आप लोगों को जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Yes Bank limited. Yes Bank का जो शेयर है कल के ट्रेडिंग सेशन में 3.5% की तेजी दिखाता देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी बढ़िया मोमेंटम है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 25.84 रुपीस का था। अब काफी ज्यादा रूमर्स यहाँ पे फैल रहे थे कि Yes Bank के अंदर कोई बड़ा फॉरेन इंस्टीट्यूशन या कोई बड़ा फॉरेन बैंक इन्वेस्टमेंट करेगा, वो भी काफी बड़ी क्वांटिटी में। तो यहाँ पे Yes Bank के ऑफिशियल, आप कह सकते हैं मैनेजमेंट ने एक कंफर्मेशन दिया है। यहाँ पे क्लियरली हमें बताया गया है कि जो भी इन्वेस्टर्स थे जो कि 2020 के अंदर में Yes Bank के अंदर में इन्वेस्ट करे थे, जब Yes Bank ऑलमोस्ट बैंकरप्सी के पास था, तभी यहाँ पे आप देख सकते हैं एसबीआई Yes Bank के अंदर में इन्वेस्ट करा था। और एसबीआई के साथ ही साथ और भी बड़े बैंक्स जैसे कि एचडीएफसी बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक, कोटक बैंक, बंधन बैंक और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, इन सब बैंक्स ने मिलकर के नियरली 10,000 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करा था उस टाइम पे Yes Bank के अंदर में। और वहीं से फिर धीरे धीरे करके Yes Bank की हालत सुधरनी स्टार्ट हुई थी। इनमें से सबसे मेजॉरिटी स्टेक एसबीआई बैंक के पास में था। और कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो लगभग ये सारे बैंक्स एसबीआई को मिलाकर के जो बाकी सभी बैंक्स हैं ये सब टोटली 33.74, 74% का जो स्टेक है वो होल्ड करते हैं Yes Bank के अंदर। तो 33% से ज्यादा का ये जो स्टेक है जो कि इन सभी बैंक्स के पास में है। अब Yes Bank जो है इनको एग्जिट देने वाला है, यानी कि ये सभी बैंक्स अब ये 33% का स्टेक एग्जिट करेंगे, कोई बड़े बायर को ढूंढेंगे जो कि ये पूरा 33% का स्टेक एक्वायर करे और ये बाकी सारे बैंक्स यहाँ से फ्री हों, अपना एग्जिट बना लें। क्योंकि कहीं ना कहीं जब 2020 में इन्वेस्टमेंट करा गया था तो यहाँ पे एक प्रॉमिस किया गया था कि आपको एक अच्छा एग्जिट दिया जाएगा आने वाले कुछ सालों में। एंड अभी वही टाइम आ चुका है जब Yes Bank ने खुद कंफर्म किया है कि एक बड़ा फॉरेन इन्वेस्टर ये लोग ढूंढ रहे हैं जो कि ये इतने बड़े स्टेक को एक साथ में परचेस कर पाए और ये जो बाकी बैंक्स Yes Bank के अंदर में इन्वेस्टेड हैं, इन सबको एक अच्छा एग्जिट यहाँ पे मिल पाए। एंड ऑलरेडी आपको बता दूं, फॉरेन के काफ़ी बड़े बड़े बैंक्स और काफ़ी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन से काफ़ी अच्छा खासा इंटरेस्ट आ रहा है Yes Bank के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का, तो जो कि काफ़ी अच्छी और एक पॉजिटिव बात है। और अगर कोई बड़ा इंडियन बैंक ही इतने बड़े स्टेक को एक्वायर करता है तो कहीं ना कहीं वो स्ट्रेटेजिकली भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा Yes Bank के लिए, because फिर Yes Bank का जो टर्न अराउंड प्रोसेस है वो हमें और भी जल्दी और और भी फास्ट तरीके से होता देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं एक काफ़ी अच्छी और एक काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है। और इसी के साथ Yes Bank ने एक और बड़ी चीज़ यहाँ पे कही, जो एनपीएस थे यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, वो ऐसे लोन्स जो कि दिए हुए थे जिनकी रिकवर होने के चांसेस अब खत्म हो गए थे, वो यहाँ पे जेसी फ्लावर एआरसी को 2022 के अंदर में Yes Bank ने 11,200 करोड़ रुपीस में सेल करे थे। जो एनपीएस थे 4,800 करोड़ रुपीस के वर्थ के थे और 11,200 करोड़ में उनको फ्लावर एआरसी को सेल कर दिया गया था। और वहाँ से भी Yes Bank को एक अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था और वो वाला डील कहीं ना कहीं इनकी जो टर्न अराउंड आप कह सकते हैं फाइलिंग है उसके अंदर एक काफ़ी अच्छा और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता नजर आया। इसी के साथ Yes Bank ने अपना रिसेंटली रिजल्ट रिपोर्ट करा था, नेट प्रॉफिट कंपनी का 502 करोड़ रुपीस का था, 47% का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ हमें देखने को मिला था। ऑल ओवर Yes Bank अभी फिलहाल काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है। अभी जल्दबाजी के अंदर में इन्वेस्ट मत करिएगा, एक बारी कोई बड़ा प्लेयर ये 33% का स्टेक एक्वायर करे उसके बाद में हमें पता लगेगा कि कंपनी के फ्यूचर प्रोजेक्शंस क्या बनेंगे और साथ ही साथ में मैनेजमेंट किस हिसाब से यहाँ पे चलेगा। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, एक बार ये एग्जिट हो जाने दीजिए इतने बड़े बड़े बैंक्स का और ये 33% का स्टेक किसी के हाथ में आने दीजिए, उसके बाद में एक बढ़िया डिसीजन हम लोग जो है Yes Bank के शेयर पे ले पाएंगे। तब तक के लिए डेफिनेटली कंपनी के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। कंपनी का नाम है Indian Oil Corporation. Indian Oil Corporation का जो शेयर है कल के ट्रेडिंग सेशन में डेढ़ परसेंट से ज़्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला और 183 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब Indian Oil कॉर्पोरेशन की तरफ से एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे फाइव पैसा करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am pretty sure आप लोगों ने भी फाइव पैसा का नाम ज़रूर से सुना होगा। अब फाइव पैसा ने जो है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और दो टारगेट्स यहाँ पे दिए गए हैं। पहला टारगेट है 189 रुपीस का और वहीं जो दूसरा टारगेट है वो है 196 रुपीस का। तो लगभग 183 रुपीस से लेके 189 रुपीस और उसके बाद में 196 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे फाइव पैसा एक्सपेक्ट करके चल रहा है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में। और सेम टाइम पे फाइव पैसा ने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड कराए जो कि 171 रुपीस का रहेगा। तो 171 रुपीस का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है फाइव पैसा ने Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में प्रोवाइड करी है।
अब अगर हम लोग आईओसी की बात करें तो देखिए Indian Oil कॉरपोरेशन भी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है। ऊपर से पीएसयू यूनिट होने की वजह से गवर्नमेंट का जो सपोर्ट है और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो कंपनी पे स्पेसिफिकली काफ़ी ज़्यादा बना हुआ है। इसके अलावा कंपनी का शेयर आपको एक अच्छे वैल्यूएशन पे मिल जाता है और Indian Oil Corporation lithium ion batteries के मैन्युफैक्चरिंग पे भी वर्क कर रहा है और इंडिया के अंदर में ये जापान की एक काफ़ी बड़ी और काफ़ी जानी मानी टेक जाइंट के साथ में एक लिथियम आयन बैटरी का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी लगाने वाले हैं आने वाले कुछ टाइम के अंदर। इसके अलावा अपने हर एक फ्यूल स्टेशन पे सीएनजी और साथ ही साथ में ईवी चार्जर्स को भी इंस्टॉल करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं फ्यूचरिस्टिक अगर आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और इनके रेवेन्यू स्ट्रीम का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है यहीं से आने वाला है। Because सभी को पता है EV is the next generation और जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। अभी आने वाले टाइम में और मैसिव लेवल्स तक जाएगा और तब तक Indian Oil कॉरपोरेशन भी फुल फ्लेजेडली रेडी हो जाएगा as a big solely EV company. तो ज़रूर से आपको Indian Oil कॉरपोरेशन पे भी नज़र बना के रखनी चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है Indian Oil कॉरपोरेशन और आपकी नज़र बना के रखिए। डेफिनेटली Indian Oil कॉरपोरेशन के शेयर को भी आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी Indian Oil कॉरपोरेशन हो गया, Yes Bank हो गया, इन दोनों कंपनीज के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, जिन्होंने Bonus split और Dividend अनाउंस किया था। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए अब मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.